नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
जम्मू कश्मीर के गांदरबल में 20 अक्टूबर को हुए आतंकी हमले को लेकर नई जानकारी सामने आई है। एक चश्मदीद ने जम्मू कश्मीर पुलिस को बताया कि गगनगीर में श्रीनगर लेह नेशनल हाईवे की टनल कंस्ट्रक्शन साइट के पास मजदूरों के रहने के लिए कैंप बनाया गया था। इसी कैंप में दो आतंकी शॉल ओढ़कर आए थे। उन्होंने हथियार छिपा रखे थे। कैंप के मेस में मजदूर खाना खा रहे थे, तभी आतंकी वहां पहुंचे और उन्होंने मजदूरों पर फायरिंग की। आतंकियों ने कैंप पर मेस सहित तीन जगहों पर फायरिंग की। सूत्रों ने बताया कि कंस्ट्रक्शन कंपनी की खुद की सिक्योरिटी भी थी। साइट से 300 मीटर दूर सीआरपीएफ कैंप भी थे। इसके बावजूद आतंकियों ने हमले को अंजाम दिया। हमले में कश्मीर के डॉक्टर, एमपी के इंजीनियर और पंजाब बिहार के पांच मजदूरों की जान गई थी। उधर जम्मू कश्मीर काउंटर इंटेलिजेंस ने गंदरबाल समेत कई जिलों में सर्च ऑपरेशन चलाया है। इस दौरान पूंछ में पाकिस्तानी आतंकी संगठन लश्कर से जुड़े एक रिक्रूटमेंट मॉड्यूल पकड़ाया है। अधिकारियों ने बताया कि इस मॉड्यूल का नाम तहरीक लबैक या मुस्लिम है। पाकिस्तानी हैंडलर बाबा हमाम इस मॉड्यूल का चीफ है।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।